शेमारू के नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें।
भीखू और सोहन कहां से आए हैं?
सर वो कहते हैं वो वो जेल से आए हैं।
अरे जेल से? वो भीखू और सोहन, वो तो हमारे पुराने दोस्त हैं। उनको अंदर भेज दो और उनके लिए चाय और नाश्ता भिजवा दो।
आजा आजा। नमस्ते सेठ साहब।
नमस्ते।
अपन तो यूं ही सलाम कहने को आ गया हुजूर।
ये सेठ साहब और हुजूर क्या लगा रखी है? मैं तो वही तुम्हारा जेल वाला साथी हूँ। <laughs> डरो नहीं, ये भी एक किस्म का जेल खाना ही है।
जी जेल खाना?
हम्म।
अगर ये जेल खाना तो अपन को इधर उम्र कैद कर लो सेठ साहब।
फिर सेठ साहब।
सेठ भाई, सेठ भाई
बैठो, यहाँ नहीं इधर।
अच्छा संभल के भीखू।
ले, लगी थोड़ी थोड़ी लगी लगी है।
कहो कैसे हो तुम लोग?
बिल्कुल ठीक।
शाबाश।
सेठ भाई अपन तो आज जेल से गेट आउट हुआ है, पर ये भीखू हफ्ता पहले आ गया। अर्जुन बेचारे को कहीं काम धंधा नहीं मिला।
सेठ साहब, सेठ भाई, वो आपका श्राप है ना मेरी उंगलियों पर, जिस किसी की पॉकेट में हाथ डालता हूँ खाली निकलती है।
मैंने कहा नहीं था?
कहा तो था।
बोलो यहाँ काम करोगे?
है? सच? सेठ भाई काम क्या करना पड़ेगा?
तुम्हें तो किसी फैक्ट्री में चौकीदार बनवा देता हूँ, वहाँ अंदर से निकलने वालों की तलाशी लेनी पड़ती है। तुम्हारा तजुर्बा काम आएगा। और तुम्हें मैकेनिक रखवा देता हूँ।
धन्यवाद।
क्यों, मंजूर है?
बिल्कुल मंजूर है सेठ भाई।
चलो तो इस खुशी में कुछ खा पी लो। बैठो बैठो, शुरू करो।
तू करना, तू करना, तू करना, तू करना, तू नहीं करता, तू करना,
तू क्यों नहीं करता?
मैं तो इंतजार नहीं कर सकता, मैं तो शुरू करता हूँ। नो। बोलू कहाँ है?
छुट्टी पे गए साहब।
अच्छा सुनो, हमारे इन दोनों दोस्तों को कैशियर के पास ले जाओ, उन्हें ये चिट दे देना और कहना कि दोनों को दो दो सौ रुपए एडवांस दे दें, और फिर उन्हें फैक्ट्री मैनेजर के पास ले जाना।
क्या साहब? सलाम साहब।
गौतम बेटा, मेरा मतलब है सेठ साहब, ये आप क्या कर रहे हैं?
जी कुछ नहीं, कुर्सी पर बैठा हूं।
ये आपने कैशियर को क्या लिख के भेजा? चोरों को चौकीदार बनाना चाहते हैं?
चोरों को चौकीदार बना रहा हूं, चौकीदारों को चोर तो नहीं बना रहा हूं।
क्या मतलब है आपका?
अच्छा हुआ आप आ गए, बैठिए। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की एक मीटिंग बुलानी है,
लेकिन इसका तो नोटिस देना होगा।
तो दे दीजिए।
मगर एजेंडा क्या होगा?
कहिए कि चंद्रा एंटरप्राइजेस के नए इंतजाम के लिए कुछ फैसले करने हैं,
गौतम, बात क्या है? उस एक्सीडेंट के बाद तुम बिल्कुल ही बदल गए हो। अब तुम किसी होटल या पार्टी में भी नहीं जाते। सुना है माया से भी नहीं मिलते। वो तुम्हें बहुत याद करती है।
लेकिन मैं उससे बिल्कुल याद नहीं करता, इसलिए कोई और बात कीजिए।
और बात क्या करूं?
मुझे कुछ मेरे बचपन के बारे में बताइए, मेरे माताजी पिताजी के बारे में।
ये एकदम से तुम्हें उनकी याद कैसे आ गई? पहले तो कभी जिक्र नहीं किया।
आंटी जी, हर आदमी की जिंदगी में एक वक्त ऐसा आता है जब वो जानना चाहता है कि मैं कौन हूं, मैं क्या हूं, मुझे इस दुनिया में कौन लाया और क्यों लाया।
क्या ये काफी नहीं कि तुम सर उत्तम चंद्र के पोते हो?
नहीं, ये काफी नहीं। बचपन से आज तक यही सुनता आया हूं कि सर उत्तम चंद्र जी लखपति थे, करोड़पति थे, मिल मालिक थे, बड़े आदमी थे, लेकिन कोई मुझे मेरे पिताजी के बारे में नहीं बताता।
अच्छा, मैं बताती हूँ। तुम्हारे पिताजी बाप के इकलौते बेटे थे। दिल के दौरे से जब उनका देहांत हो गया तो पिताजी का दिल भी बैठ गया और उसके कुछ दिन बाद उनका भी हार्ट फेल हो गया।
सारे घर में सिर्फ दादाजी की तस्वीरें हैं, मगर पिताजी की एक भी नहीं। क्यों?
तुम्हारे दादा अपने जवान मर्द बेटे की कोई निशानी बर्दाश्त नहीं कर सकते थे, इसलिए सब तस्वीरें हटा दी गई थी।
और मेरी मां का क्या हुआ?
पति के देहांत के बाद ही वो भी चल बसी।
वो कैसे मरी?
जानना ही चाहते हो तो सुनो। तुम्हारी माँ ने कमरे का दरवाजा बंद करके अपने कपड़ों पर पेट्रोल छिड़का और उसमें आग लगा दी।
मगर क्यों? क्या वो पागल हो गई थी?
वो पागल हो नहीं गई थी, वो पागल थी।
क्या मैं भी अपनी मां की तरफ पागल हूं?
दीदी मैं और नहीं खाऊंगा, नहीं खाऊंगा।
अनिल, दलिया खाने से तुम्हारे बदन में ताकत आएगी। थोड़ा सा और खा लो, बच्चों को तो बहुत भूख लगती है।
भूख कैसे लगे, सारा दिन तो मैं लेटा रहता हूँ, बैठा रहता हूँ। डॉक्टर साहब कब ये प्लास्टर उतारेंगे?
अनिल, तुम्हें मालूम है अभी पंद्रह दिन बाकी हैं।
पर दीदी मैं इससे तंग आ गया हूँ, तंग आ गया हूँ।
अनिल, क्या हो गया है तुम्हें? तुम तो इतने बहादुर हुआ करते थे, हमेशा हंसते रहते थे उस बच्चे की तरह।
अब क्या हुआ?
दीदी, अब गौतम भैया क्यों नहीं आते? मैं रोज उनका इंतजार करता हूँ। क्या आपने उन्हें मना कर दिया है?
तुम उनको बहुत याद करते हो।
जी दीदी।
अनिल, तुम्हारा कितना बड़ा दिल है। तुमने क्या सचमुच उनको माफ कर दिया?
इसमें माफ करने की क्या बात है दीदी, ऐसे मोटर एक्सीडेंट तो रोज होते रहते हैं।
तुम मुझसे ज्यादा समझदार हो अनिल। कल तुम्हारे गौतम भैया तुमसे मिलने आएंगे।
दीदी, क्या तुम अब भी गौतम भैया से नाराज हो?
आ, नमस्ते सेठ साहब।
फिर वही।
मेरा मतलब है नमस्ते सेठ भाई।
नमस्ते, बैठो।
नहीं, मैं खड़ा ही ठीक हूँ।
बैठो। अरे संभल के।
हाँ।
अब बोलो क्या कहना है?
सेठ भाई, आपकी मिल में बड़ा गोलमाल हो रहा है।
कैसा गोलमाल?
रोज रात को एक ट्रक कपड़े का भरकर चोर दरवाजे से बाहर जाता है।
अच्छा।
हम्म, मैंने तो पहले दिन रोका, लेकिन वो दूसरा चौकीदार है ना, वो कहने लगा यहाँ जो कुछ होता है मालिकों के हुक्म से होता है, अगर तुम अपनी नौकरी रखना चाहते हो तो चुपचाप रहो।
हम्म, तो तुम चुप क्यों नहीं रहे?
अरे सेठ भाई, अगले दिन उन्होंने मुझे पांच रुपए देकर कहा कि ये बात गौतम सेठ से नहीं कहना, भले नौकरी उन्होंने दी हो लेकिन हुक्म यहाँ सिर्फ मिस्टर शर्मा का चलता है।
शाबाश भीखू, अब तुम जाओ, मगर आंखें खुली रखो और जो देखो लिखते रहो और फिर मुझे बताओ।
जी हुजूर। लिखने के लिए सेठ भाई।
अच्छा। हेलो।
हेलो।
आशा।
अनिल आपको बहुत याद करता है।
तो मुझे इजाजत है उससे मिलने की?
ये कहकर आप मुझे शर्मिंदा मत करिए, आप जरूर उससे मिलिएगा।
और उसे ताजा हवा खिलाने ले जाऊं अपनी मोटर में?
जरूर ले जाइए, मगर गाड़ी जरा देखकर चलाइएगा।
देखकर ही चलाऊंगा, मगर अनिल की हिफाजत के लिए उसकी बहन को भी साथ जाना होगा।
मैं अभी आया, अनिल के लिए आइसक्रीम ले आऊं।
क्यों अनिल, अच्छा लग रहा है ना?
हाँ दीदी, बहुत मजा आ रहा है। घर बैठे बैठे तो मैं तंग आ गया था।
भैया एक आइसक्रीम देना।
दीदी, मन करता है कि मैं भी जाके समंदर में तैरूं।
अनिल, थोड़े दिनों की बात है, जब प्लास्टर उतर जाएगा तो जरूर तैरना।
ले भाई अनिल, ये मैं तेरे लिए स्पेशल आइसक्रीम लाया हूँ।
Thank you Gautam भैया। दीदी, अब आप लोग मेरे लिए कुछ सीपियां तो इकट्ठी कर दीजिए।
और तुम यहाँ अकेले रहोगे?
क्या हुआ, मैं कोई बच्चा थोड़ी हूँ।
वाह भाई,
मैं आइसक्रीम खाऊंगा और अपनी कॉमिक्स पढ़ूंगा।
चलो आशा, हम बच्चे बनकर अनिल के लिए सीपियां ढूंढें।
देखो गिराना नहीं। गौतम, तुम तो बहुत अच्छा गाते हो।
गाना रोना तो सबको आता है, मगर मुझे नहीं मालूम था कि तुम इतना अच्छा बजाती हो।
गौतम देखो, आज मैंने ये बाजा तुम्हारे हाथों से ले लिया और तुम्हें जरा भी गुस्सा नहीं आया।
ये तो सच है। क्यों गुस्सा नहीं आया आशा?
इसलिए कि ये बाजा मैंने तुमसे छीना नहीं, तुम्हारी मर्जी से लिया है। इसका मतलब है तुम्हें मुझ पर भरोसा है और तुम पागल बिल्कुल नहीं हो।
ये तो मुझे नहीं मालूम, मगर आशा जानती हो इस दुनिया में सबसे अक्लमंद, सबसे सुंदर, सबसे प्यारी लड़की कौन है?
कौन है?
तो तुम हो।
अब तुम सचमुच पागलों जैसी बातें कर रहे हो। चलो, अनिल हमारा इंतजार कर रहा होगा।
चलो।
मैं कहता हूं अगर हमने इस बेवकूफ गौतम के पागलपन का तोड़ नहीं सोचा तो ये एक दिन हमें पागल बनाकर छोड़ेगा।
मगर मिस्टर शर्मा, हमें डायरेक्टर्स की मीटिंग का तो इंतजार करना चाहिए।
हाँ देखे तो सही, ये कंपनी का नया इंतजाम किस ढंग से करना चाहता है।
मैं जानता हूं ये नया इंतजाम किस ढंग से करना चाहता है।
आप जानते हैं Yes exactly, what does he want?
क्या करना चाहता है वो?
तो सुनिए, जो पागलपन उसके बाप को था वही बेटे को होता जा रहा है।
Oh my God,
बाप की बीमारी इसको भी हो गई।
ये तो बहुत खतरनाक बात है।
मगर मिस्टर शर्मा, गौतम आजकल बड़े टेढ़े सीधे सवाल कर रहा है अपने माँ बाप के बारे में।
जरूर उसे कोई चालाक आदमी पट्टी पढ़ा रहा है।
आदमी नहीं, औरत। ये सब बातें उस जर्नलिस्ट छोकरी आशा के दिमाग से निकली हैं।
लेकिन इस मामले में छानबीन करने से उसे क्या मिलेगा?
यही कोई पचास लाख रुपए।
You don't have to be crazy to work here, but it helps. <laughs> Asha ji, आप क्या कर रही हैं? मैं आपकी कुछ सेवा कर सकता हूँ?
फूल चंद्र जी, जरा बच के रहिए, कहीं चोट ना लग जाए।
ओ, घंटी बज गई।
हेलो।
गौतम, मुझे तुम्हारे पिताजी के बारे में बहुत अजीब बात मालूम हुई है। अभी मिल सकते हो इसी वक्त?
हाँ हाँ जरूर आशा, मगर कहाँ?
वहाँ संगम रेस्टोरेंट में। मगर सुनो, टैक्सी में आना, तुम्हारी गाड़ियां पहचानी जाती हैं। मिस्टर शर्मा,
और कुछ है सर? कुछ नहीं। आशा, अब बताओ तुम्हें क्या मालूम हुआ है?
पहले ये बताओ, तुम्हें मालूम है तुम्हारे पिताजी देहांत से पहले क्या करते थे?
एक बार आंटी से पूछा था तो उन्होंने कहा था वही किया करते थे जो एक करोड़पति बाप के बेटे किया करते हैं।
लेकिन ये सच नहीं है गौतम। तुम्हारे पिताजी तो वो करते थे जो करोड़पति बाप के बेटे कभी नहीं किया करते।
तो वो क्या करते थे?
सन बयालीस में वो आज़ादी के आंदोलन में जेल गए। उस पर तुम्हारे दादा सर उत्तम चंद्र आपस से बाहर हो गए। उन्होंने अपने इकलौते और बिन माँ के बेटे को अपनी जायदाद से बेदखल कर दिया।
फिर क्या हुआ?
जब तुम्हारे पिताजी जेल से बाहर निकले और उन्हें यह मालूम हुआ तो उन्होंने अपना नाम अशोक चंद्र से अशोक भारती रख लिया, ताकि अपने बाप से उनका कोई रिश्ता न रहे।
मुझे तो ये सब एक कहानी मालूम होती है।
यही नहीं, उन्होंने एक हरिजन लड़की से जिसने उनके साथ सत्याग्रह किया था शादी कर ली। तुम उसी शादी की औलाद हो।
ये सब तुम्हें कैसे मालूम हुआ?
अखबारों की पुरानी फाइलों में ढूंढने से बहुत कुछ मिल जाता है।
फिर क्या हुआ?
जब उनका देहांत हुआ, तुम्हारे पिताजी मजदूरों के इनकलाबी लीडर थे। सन बावन में तुम्हारे दादाजी के मिल में स्ट्राइक हुई। मालिक के आदमियों ने बाहर से मजदूरों को लाकर स्ट्राइक को तोड़ना चाहा। ट्रकों में भर भर के लोगों को ला रहे थे। तुम्हारे पिताजी ने अपने साथियों से कहा, हम गेट के सामने सड़क पर लेट जाएंगे, मगर ट्रकों को अंदर न जाने देंगे।
फिर क्या हुआ?
मिल के मैनेजर ने तुम्हारे दादाजी को फोन किया, कहा मजदूर सड़क पर लेटे हुए हैं, ट्रकों को अंदर नहीं जाने देते, आपका हुक्म चाहिए।
उन्होंने क्या हुक्म दिया?
उन्होंने कहा ट्रकें अंदर जाएंगी, चाहे कोई भी रास्ते में लेटा हो। दो आदमी ट्रकों के नीचे आकर मारे गए और उनमें से एक
मेरे पिताजी थे।
आशा, क्या ऐसा होता है? कैसा हो सकता है कि एक बाप अपनी दौलत पोजीशन की खातिर अपने बेटे की जान ले ले?
कहा जाता है सर उत्तम चंद्र को नहीं मालूम था कि सड़क पे लेटने वालों में उनका बेटा भी था, मगर जो लेटे थे उनमें से हर एक किसी बाप का बेटा था। कहते हैं बेटे की मौत ने उनके दिल को ऐसा झटका दिया कि दो महीने बाद वो हार्ट अटैक में चल बसे। लेकिन मरने से पहले उन्होंने सारी जायदाद अपने पोते यानी तुम्हारे नाम कर दी।
मगर मेरी मां का क्या हुआ?
इसके बारे में अखबारों में कुछ नहीं मिला। कितने महान थे तुम्हारे पिताजी, अपने उसूलों के लिए जान दे दी।
आशा, आज मेरा सर फख्र से ऊंचा हो गया है, मगर डर के मारे दिल भी धड़क रहा है। इतने बड़े आदमी का बेटा होना एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है।
Thank you sir, thank you madam.
अब ये लोग इस तस्वीर को लेकर स्कैंडल फैलाएंगे, गंदी गंदी बातें लिखेंगे।
लिखने दो आशा, अब इस सोसाइटी से मेरा रिश्ता हमेशा के लिए टूट गया है और यही ऐलान करने के लिए कल मैं उन तमाम जगहों पर जाना चाहता हूं जहां मैं पहले जाया करता था। क्या तुम मेरे साथ चलोगी?
मैं तुम्हारे साथ हर जगह चलने को तैयार हूँ।
Good evening madam.
आओ आशा।
सलाम गौतम साहब।
क्यों भाई, कैसे हो?
ठीक है साहब, बहुत दिन बाद आए साहब।
Thank you.
तुमको यहाँ सब लोग जानते हैं?
कभी मैं यहाँ रोज आया करता था माया के साथ। Oh, think of the devil and there she is.
Hi Gautam.
Hi Maya. Hi.
Gogi को तो तुम जानते हो।
बहुत अच्छी तरह से। ये है आशा प्रेमचंद और आशा, ये है मिस माया रानी और ये है इनके प्यारे दोस्त जिनको सब प्यार से गोगो, I am sorry Gogi कहते हैं।
हाय।
नमस्ते।
Hi Gautam, how are you?
Hello, ये है आशा प्रेमचंद और आशा, ये है मेरे पुराने दोस्त सतीश।
नमस्ते जी।
नमस्ते।
कहाँ इतने दिन से नजर नहीं आए?
आज के बाद भी शायद नजर नहीं आऊंगा।
क्यों, फॉरेन जा रहे हो क्या?
कुछ ऐसा ही समझो।
बड़े लकी हो यार। कहाँ जा रहे हो? पेरिस, स्विट्जरलैंड या लंदन?
सतीश, इन सब मुल्कों से भी बहुत दूर। चलो आशा।
ये गौतम भी बड़ा पागल आदमी है। पहले तो रैश ड्राइविंग में जेल गया और अब इस लड़की के साथ काला पानी जाने का इरादा है।
लेडीज, मेरा मतलब है लेडी एंड जेंटलमैन, सबसे पहले आपकी तरफ से और अपनी तरफ से मैं चेयरमैन साहब को मुबारकबाद देना चाहता हूं कि मोटर का जो एक्सीडेंट हुआ था उससे ये बाल बाल बच गए। मगर ये तो इन्होंने जरूर सीख लिया होगा कि तेज रफ्तार से चलना कितना खतरनाक हो सकता है, चाहे वो मोटर कार हो या कारोबार।
वाह वाह, क्या बात कही है मिस्टर शर्मा ने।
अब हम गौतम चंद्र जी से प्रार्थना करते हैं कि वो बोर्ड के सामने अपने विचार प्रकट करें। Note down everything.
Okay aunty ji, gentleman, आप सब लोग मुझसे उम्र में बड़े हैं, ज्यादा तजुर्बेकार हैं, फिर भी आपने मुझे चेयरमैन बनाया है, भला क्यों? इसलिए ना कि कंपनी के सबसे ज्यादा शेयर्स मेरे नाम से हैं, मगर वो रुपया जिससे ये सब शेयर्स खरीदे गए मैंने अपनी मेहनत से नहीं पैदा किया था, अपने दादा से विरसे में पाया था। मैं आपसे पूछता हूं, मुझे क्या हक है इस तमाम रुपए पर कब्जा करने का, इस बड़ी बिजनेस को कंट्रोल करने का? एक बात और बताऊं, हर रात को बारह बजे कपड़े से लदी हुई एक ट्रक हमारी मिल से बाहर निकलती है, चोरी से। गवर्नमेंट को धोखा दिया जाता है और साथ में शेयर होल्डर्स को। क्यों मिस्टर शर्मा, ठीक कह रहा हूं ना?
ये ये क्या कह रहे हैं आप?
इस महंगाई के जमाने में हमारी मिलों के मजदूर भूखों मर रहे हैं और हम, आप और मैं मिस्टर शर्मा, हम एयर कंडीशन कमरों में सोते हैं, बड़ी बड़ी विलायती मोटरों में घूमते हैं और पेट्रोल को कंपनी के अकाउंट में डाल देते हैं। क्यों मिस्टर शर्मा?
जी वो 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 मैं क्या कहूं, कुछ समझ में नहीं आता।
सच कहता हूं, मेरा तो इस चोरी और बेईमानी के माहौल में दम घुटने लगा है। सो मैंने फैसला किया है कि मैं अपने तमाम शेयर बेचकर उस रुपए से अपने दादा के नाम पर एक बड़ा अस्पताल बनाऊं, जहां गरीब बच्चों का इलाज मुफ्त हो सके।
मगर चेयरमैन साहब, आप ऐसा नहीं कर सकते। अगर आपने ऐसा किया तो कंपनी की साख जाती रहेगी, मुमकिन है दीवाना निकल जाए।
अरे भाई गौतम, अपना ना सही, हमारा तो सोचो।
चेयरमैन साहब, क्या मैं पूछ सकता हूं कि आपने अपनी स्कीम के बारे में इनकम टैक्स एडवाइजर्स और कंपनी ला के एक्सपर्ट से मशवरा कर लिया है?
जी हां, मैंने मशवरा किया है, अपनी आत्मा से, अपने ज़मीर से। मैंने कहा था ना कि मैं कंपनी को नए ढंग से चलाना चाहता हूं। सच बात तो यह है कि मैं अपनी जिंदगी को नए ढंग से चलाना चाहता हूं।
गौतम गरीब बच्चों के लिए अस्पताल बनाए, इससे अच्छा और क्या हो सकता है?
मगर मेरी राय में इस मामले में चेयरमैन साहब को एक हफ्ते और सोच विचार कर लेना चाहिए।
चेयरमैन साहब, बस एक हफ्ता।
मुझे कोई इतराज नहीं, एक हफ्ते के बाद मीटिंग फिर होगी।
नोटेड।
Yes sir.
तो आज की मीटिंग बर्खास्त की जाती है।
गौतम, तुम घर चल रहे हो?
आप चलिए, मैं आता हूं।
दादाजी, आपने मेरे पिताजी को अपनी दौलत से मार डाला था, लेकिन मैं आपकी दौलत से और आपके नाम से अनिल जैसे गरीब और बीमार बच्चों के लिए इतना बड़ा अस्पताल बनवाऊंगा कि दुनिया आपको हमेशा याद करेगी।
मैं मिस्टर गौतम चंद्र से बात करना चाहती हूँ। क्या कहा? उनकी तबीयत खराब है? बहुत खराब है।
गौतम, तुम हमारे साथ कोऑपरेट करोगे ना?
क्या चाहते हैं आप?
हम तुम्हें एक खास अस्पताल में ले जाना चाहते हैं जहां पर तुम्हारा इलाज हो सके।
पागल खाने में?
अरे भाई, अब न कोई पागल है न पागल खाने हैं, सिर्फ दिमागी मरीजों के लिए खास अस्पताल है जहां उनके इलाज के लिए हर किस्म का इंतजाम है। प्राइवेट रूम्स हैं, सैर करने के लिए बाग बगीचे हैं।
वहां तुम्हें किसी किस्म की तकलीफ नहीं होगी। सिर्फ इस कागज पर साइन कर दो।
हाथ बंधे हों तो आप दस्तखत कर सकते हैं।
ऑर्डरली, गौतम साहब के हाथ खोल दो।
ठहरो।
अब बोलिए, व्हील चेयर पर जाना पसंद करेंगे या स्ट्रेचर पे?
व्हील चेयर पर।
लो भाई मुबारक हो, वो जो अपना गौतम सेठ था ना, उसे एक पागल समाज ने पागल करार दे दिया।
मेरा बच्चा, मेरा बच्चा, अरे जालिमो, मेरे बच्चे को मुझसे मत छीनो, मेरे बच्चे को मुझसे मत छीनो, मत छीनो।
तुम प्रेस वाले बड़े संगदिल होते हो, कोई बेचारा मरे या पागल हो जाए, मगर तुम्हें फ्रंट पेज का मसाला चाहिए।
मगर ये तो सोचिए डॉक्टर साहब, अगर हमारे जैसे अखबार भी आवाज न उठाएं तो जुल्म और जुर्म, करप्शन और काले धंधे कितने बढ़ जाएं।
मगर गौतम चंद्रा के केस में ना तो जुल्म है ना जुर्म। वो बेचारा यहाँ आराम और इलाज के लिए आया है। भाई सॉरी, मैं एक प्रेस रिपोर्टर को भेजकर उसका दिमाग और परेशान नहीं करना चाहता।
मगर इतना तो बता दीजिए डॉक्टर साहब कि वो कैसा है, वक्त कैसे काटता है।
भाई वैसे तो वो बिल्कुल शांत है, रात उसने अपना बाजा भी बजाया था, मगर फिर एक अजीब बात हुई।
क्या हुआ डॉक्टर साहब?
गौतम चंद्रा को कुछ नहीं हुआ, मगर एक बेचारी औरत जो बीस बरस से वीमेंस वार्ड में पड़ी हुई है, जो कभी बोलती नहीं थी, हम समझते थे वो गूंगी है, मगर जैसे ही उसने इस बाजे का संगीत सुना, उसने अपना सर जाली पर पटकना शुरू कर दिया और चिल्लाने लगी जैसे कोई उसे इसका बच्चा छीन कर ले जा रहा हो। सो हमें गौतम चंद्रा से रिक्वेस्ट करना पड़ा कि वो अपना संगीत बंद कर दे।
बड़ी अजीब बात है डॉक्टर साहब, कम से कम मैं उस औरत से तो मिल सकती हूँ।
हाँ, ये हो सकता है।
मुझसे डरो नहीं, मैं डॉक्टर नहीं हूँ, वार्डन नहीं हूँ, मैं भी किसी को खोजती हुई आई हूँ। तुम मेरी मदद करोगी माँ? माफ करना, मेरे माँ बाप मर चुके हैं, सिर्फ एक छोटा भाई है। परसों से किसी को माँ नहीं कहा। फिर कहो माँ, फिर कहो माँ, मेरी मदद करो माँ।
डर मत गौतम, मेरे लाल, मेरे होते तुझे कौन जबरदस्ती ले जा सकता है? वारे वारे वारे।
गौतम चंद्र वल्द अशोक चंद्र एलियस अशोक भारती, तुम अब अपने दादा सर उत्तम चंद्र की सारी जायदाद के कानूनी वारिस हो। तुम्हारे दादा ने हमें तुम्हारा गार्डियन और ट्रस्टी मुकर्रर किया है। जब तक तुम बालिग न हो जाओ हम तुम्हारी देखभाल करेंगे। अब तुम अपनी माँ के पास नहीं रहोगे, अब तुम्हें अपने दादा के घर में रहना पड़ेगा।
तुम पागल हो, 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 तुम पागल हो,
माँ, माँ, मैं वचन देती हूँ आपका गौतम आपको मिल जाएगा। आपका गौतम माँ, आपका गौतम, गौतम।
बेटी,
अच्छा लगता है। फिर कहो माँ।
बेटी, तुम मेरे गौतम को जानती हो? वो अच्छा तो है ना?
हाँ माँ, मगर वो भी आपकी तरह बड़ी मुश्किल में है और सिर्फ आप ही उसकी मदद कर सकती हैं। अगर आप फिर दुख के समंदर में डूब के चुप ना हो जाएं।
मैं मैं अपने गौतम को बचाने के लिए सब कुछ कर सकती हूँ।
आप तो सब कुछ करेंगी, मगर एक औरत और है जिसकी गवाही गौतम के लिए खतरा पैदा कर सकती है।
Hello Miss Asha Premchand, B A L L B, advocate. बैठिए। लगता है आपको पहले कहीं देखा है। हाँ, खूब याद आया। हमारी आपकी तो रिश्तेदारी है।
जी
हाँ, गौतम के रिश्ते से। लगता है झूठा खाना आपको अच्छा लगता है।
देखिए मिस माया रानी, मैं जली कटी बातें न करने आई हूँ न सुनने आई हूँ। ये मामला बहुत सीरियस है। गौतम की जान और इज्जत दोनों खतरे में है। कुछ लालची और जालिम लोगों ने उसे पागल खाने में बंद करा दिया है।
उसने जरूर कोई पागलों जैसी हरकतें की होंगी।
आप कभी उससे प्यार करती थी, या कम से कम वो आपसे प्यार करता था?
आप चाहती क्या हैं?
मैंने सुना मिस्टर शर्मा आपको गवाह बनाकर अदालत में पेश करने वाले हैं।
वो चाहते हैं, मगर मैंने अभी तक हाँ नहीं की।
गौतम की वकील की हैसियत से मैं भी चाहूंगी कि आप जरूर गवाही दें।
ये जानते हुए भी कि मेरी गवाही आपके खिलाफ जा सकती है?
अगर आप गौतम को सचमुच पागल समझती हैं तो जरूर कहिए, मैं आपसे झूठ बोलने को नहीं कहूंगी।
बड़ी मेहरबानी है आपकी।
लोग कहते हैं किसी औरत के प्यार को ठुकरा दिया जाए तो वो जलन के मारे कुछ भी कर सकती, कुछ भी कह सकती। लेकिन मैं जानती हूँ कोई भली औरत किसी को दुख देने के लिए झूठ नहीं बोलेगी।
ये आपको किसने कह दिया कि मैं भली औरत हूँ? देखिए मिस प्रेमचंद, मैं आपसे कोई वादा नहीं करती। मैंने तो अभी तक ये भी तय नहीं किया कि मैं गवाही दूंगी या नहीं। Good bye miss Premchand.
नमस्ते माया जी।
Hi mummy. Hello daddy. Hello.
Hello hello hello.
ये कौन थी जो भी यहाँ आई थी?
इस लड़के को हमने कभी नहीं देखा।
तुम चुप रहो जी।
मम्मी, ये लड़की गौतम की वकील है और उसकी नई गर्लफ्रेंड भी।
तो फिर यहाँ क्यों आई हो?
मेरे ख्याल में क्यों लेने आई थी कि अगर मैं मुकदमे में पेश हुई तो क्या कहूँगी?
तो फिर तुमने क्या कहा?
तुम चुप रहो ना प्लीज। हाँ बेटा, फिर तुमने क्या कहा?
मम्मी, मैंने कहा कि मैंने अभी तक फैसला नहीं किया कि मैं गवाही दूंगी या नहीं।
लेकिन बेटा, गवाही तो तुम्हें जरूर देनी चाहिए। आखिर तुम्हें इससे अच्छा मौका कहाँ मिल सकता है बदला लेने के लिए? उसने तुम्हारा दिल तोड़ा है ना, और वो भी एक ऐसी मामूली लड़की के लिए। ये पागलपन नहीं है तो फिर क्या है?
एग्जैक्टली, यही तो मिस्टर शर्मा भी कह रहे थे।
तुम चुप रहो जी प्लीज। माँ बेटी के दरमियान बोलने की कोई जरूरत नहीं है तुम्हें।
अच्छा जी। गोविंदा कहाँ मर गया उल्लू का पट्टा? जी जाओ, विस्की सोडा हमारे कमरे में रख दो।
चलो जाइए। हाँ जी बेटा, फिर क्या इरादा किया है तुमने?
मम्मी, मैं गवाही जरूर दूंगी।
ओहो, समझा समझा। अगर मुकदमा जीते तो और भी मिलेगा।
मिस्टर गौतम चंद्र का वकील कौन है?
मैं हूँ your worship.
और चंद्रा एंटरप्राइज की तरफ से कौन है?
I your worship.
मिस आशा प्रेमचंद, आप इस अदालत में मुकदमा लेके आई हैं कि मिस्टर गौतम चंद्र पागल नहीं है, उनको पागल करार दिया गया है। आपका ख्याल है कि इसके पीछे कोई बड़ी साजिश है?
Your worship, साजिश का सवाल ही पैदा नहीं होता। मैंने अदालत के सामने वो कागजात पेश किए हैं जिन पर मिस्टर गौतम चंद्रा के दस्तखत मौजूद हैं, जिनमें उन्होंने लिखा है कि उन्हें अपनी दिमागी सेहत के बारे में शक है और वो चाहते हैं कि उन्हें किसी मेंटल हॉस्पिटल में रखा जाए।
Your worship, दुनिया में ऐसे पागल तो हैं जो अपने आप को बहुत अक्लमंद समझते हैं, लेकिन आज तक किसी पागल ने अपने आप को पागल नहीं कहा सिवाय मिस्टर गौतम चंद्र के। मैं पूछती हूँ, अगर आज मिस्टर गौतम एक दूसरा बयान दे दें कि अब उन्हें अपनी दिमागी सेहत पर कोई शक और शुबा नहीं, तो क्या उन्हें असाइलम से छोड़ दिया जाएगा?
Your worship, ये कभी नहीं हो सकता। अब सिर्फ मिस्टर गौतम चंद्रा का कहना काफी नहीं है, हमारे पास उनको पागल साबित करने के लिए कितने ही गवाह मौजूद हैं।
तो मेरी इतनी ही दरखास्त है कि उन गवाहों को पेश किया जाए।
लिली डिसोजा। क्या तुम समझती हो कि मिस्टर गौतम चंद्र खतरनाक पागल हैं?
जी हाँ साहब, बिल्कुल पागल हुजूर। एक दिन गौतम साहब इतना बड़ा खुला उतरा लेकर अपना गला काटने वाले थे, मैं चीख पड़ी।
बाबू राम राठौर।
हुजूर, गौतम साहब मोटर चलाते थे, मुझे तो बहुत डर लगता था। स्टीयरिंग व्हील छोड़कर बाजा बजाने लगते थे। आखिर एक दिन एक्सीडेंट हो ही गया हुजूर।
रामचंद्र एलायस रामू।
हुजूर, मुझे तो उसी वक्त सुबह हो गया गौतम साहब का दिमाग ठीक नहीं है, जब मुझे रामू के बजाय भीखू कहकर बुलाने लगे।
राधाबाई उत्तम चंद्रा। आपको कैसे शुबा हुआ कि आपके भतीजे का दिमाग खराब है?
मुझे तो शुरू से ही शुबा था जनाबे वाला। इसकी माँ बेचारी भी पागल थी। गौतम नॉर्मल तो कभी नहीं था। इतना बड़ा हो गया मगर बच्चों की तरह बाजा बजाता रहता था, पागलों की तरह मोटर तेज चलाता था। और और आप यकीन नहीं करेंगे, अपना चार हजार का पलंग छोड़कर जमीन पर सोने लगा। मुझे तो उसकी जान की तरफ से बड़ी चिंता होने लगी जनाबे वाला।
Thank you Radha Bai. Your witness.
Shrimati Radhabai, आपके ख्याल में जमीन पर सोना पागलपन की निशानी है?
जी हाँ, बिल्कुल।
तो क्या बंबई की आधी आबादी पागल है जो जमीन पर सोती है? और उसमें से पांच लाख लोग फुटपाथ पर सोते हैं, क्या वो भी सब पागल हैं?
Order, order. Miss Premchand, आप कोर्ट को इन्फ्लुएंस करने के लिए गैर जरूरी सवाल उठा रही हैं।
Sorry your worship. Radhabai, आपने कहा कि गौतम चंद्र की मां भी पागल थी, इस थी से आपका क्या मतलब?
बीस बरस पहले मर गई बेचारी। पागलपन के दौरे में उसने अपने कपड़ों में आग लगा ली थी।
बीस बरस पहले वो मर गई थी। राधाबाई का यह बयान नोट किया जाए your worship.
Maya Sonachand. Miss Sonachand, क्या आप मिस्टर गौतम चंद्रा को जानती हैं?
जानती थी, बहुत करीब से।
आपको कभी उनसे अकेले में मिलने का इत्तेफाक हुआ है?
हम अक्सर अकेले ही मिला करते थे।
आपको कभी शुबा हुआ कि वो पागल हैं?
जी हाँ, अक्सर हुआ है, आखिरी बार खास तौर पर।
उस वक्त क्या हुआ था?
माफ कीजिएगा जनाबे वाला, पर सच ये है, मैं घर में बैठी एक दोस्त के साथ शराब पी रही थी। गौतम अचानक हाथों में फूलों का गुलदस्ता लिए हुए आया और मेरे दोस्त को देखकर उसकी आंखों में से आग निकलने लगी। अगर उसके हाथ में पिस्तौल होता तो वो हम दोनों का खून कर देता और शायद अपना भी। फिर वो धड़ से दरवाजा बंद करके चला गया। मैंने सुना उसी रात उसकी कार का एक्सीडेंट हो गया और वो जेल चला गया। ये सब पागलपन नहीं तो और क्या है?
Thank you miss Sonachand. Your witness.
Miss Sonachand, क्या ये सच है कि गौतम आपसे बहुत मोहब्बत करता था?
जी हाँ, पागलों की तरह।
पागलों की तरह?
जी हाँ, वो बेचारा सच्ची मोहब्बत करता था। इसी को लोग आज पागलपन कहते हैं, मगर इस पागलपन की कदर मुझे उस वक्त मालूम हुई जब वो मेरी जिंदगी से निकल गया।
That will do, Miss Sonachand. And thank you, Maya.
Bhikhuchand Sohanlal.
ये दोनों गवाह आप साथ में पेश करना चाहते हैं?
Your worship please, ये दोनों साथ में ही गवाही देना चाहते हैं।
Alright, as a special case.
तुम लोगों ने मिस्टर गौतम चंद्रा को पहले कब और कहां देखा?
जेल में सरकार।
सरकार, मैंने तो पहले दिन सोहन से कह दिया था कि अपना गौतम सेठ बिल्कुल पागल है।
इतना पागल हजूर कि जेल के वार्डर को कभी रिश्वत देने का कोशिश भी नहीं किया।
सरकार, पागल ना होता तो हमारे जैसे चोर उचक्कों को अपनी फैक्ट्री में नौकरी देता
और अपने साथ बिठाकर चाय पिलाता, केक खिलाता।
समोसा तो तू भूल ही गया।
बिल्कुल पागल है हजूर।
अकलमंद आदमी तो झूठी गवाही के लिए सौ सौ के नोट देते।
और इस पागल ने हमें एक रुपया भी नहीं दिया।
सरकार, भगवान करे दुनिया में सेठ भाई जैसे दो चार पागल और पैदा हो जाए।
Your worship, ये दोनों झूठे हैं, चोर हैं, जेब कतरे हैं, गिरे कट हैं।
और दोनों आपके गवाह हैं।
Your worship, और अब मैं एक ऐसा गवाह पेश करूंगा जिसकी राय दिमागी बीमारियों के बारे में आखिरी और कतई समझी जाती है। डॉक्टर सेठी। डॉक्टर सेठी, आपने गौतम चंद्रा को कब देखा था?
आठ दिन हुए, इसी महीने की सात तारीख को।
देखने के बाद आपने क्या राय कायम की?
It was an advanced case of deep melancholia plus schizophrenic alienation leading to violent fits of aggression and self destruction.
क्या आप आसान जबान में अपनी राय बता सकते हैं?
भयानक और भयंकर पागलपन।
रोगी को दिमागी अस्पताल में रखना क्यों जरूरी था?
ऐसी हालत में वो कुछ भी कर सकता था, आत्महत्या कर सकता था, किसी का खून कर सकता था।
क्या ऐसा रोगी करोड़ों की बिजनेस की देखभाल कर सकता है?
हरगिज नहीं।
Thank you. Your witness.
Doctor Sethi, Gautam Chandra को देखने के लिए आपको किसने बुलाया था?
मिस्टर शर्मा ने।
और फीस कितनी मिली थी आपको?
एक हजार रुपए। इसका केस से क्या ताल्लुक?
thank you डॉक्टर, मुझे और कुछ नहीं पूछना।
Your worship, हमने गवाहों की मदद से यह साबित कर दिया है कि मिस्टर गौतम चंद्रा को दिमागी अस्पताल में रखना जरूरी था, उनकी जान की खातिर, उनकी बिजनेस की खातिर। That's all your worship.
Miss Premchand, आपको कुछ कहना है?
जी हाँ your worship, यहाँ कहा गया है कि गौतम चंद्र को यह बीमारी अपनी मां से मिली है। इस सिलसिले में मैं सिर्फ एक गवाह पेश करना चाहती हूँ। जनाब वाला, जिन लोगों ने मिस्टर गौतम को पागल बनाया है, उन्हीं लोगों ने इस बेचारी को पागल खाने में डाल रखा था। राधा बाई का कहना है कि गौतम की मां मर चुकी हैं। मैं पूछना चाहती हूँ your worship, फिर ये कौन है?
Your worship, ये एक पागल औरत है और कानून एक पागल की गवाही को नहीं मान सकता।
मिस प्रेमचंद, क्या यह सच है कि तुम्हारी गवाही इस वक्त पागल खाने से लाई गई है?
जी जनाब, मगर वो
I am sorry Miss Premchand, objection sustain. Nurse, उनको आराम से ले जाइए आप।
Your worship, mister Gautam Chandra के खिलाफ एक बहुत बड़ी साजिश हुई है, जिसका मकसद यह है कि वो अपने रुपए और जायदाद को गरीबों के फायदे के लिए इस्तेमाल ना कर सकें। और इससे पहले कि ये लोग मुझे भी पागल बनाकर मेरा मुंह बंद कर दें, मैं ये कहना चाहती हूँ कि चंद्रा एंटरप्राइजेस के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की लास्ट मीटिंग में मिस्टर गौतम चंद्र ने यह ऐलान किया था कि वो अपने तमाम शेयर्स बेचकर अपनी सारी दौलत से बच्चों का एक अस्पताल खोलना चाहते हैं।
Your worship, ये सब एक फर्जी कहानी है। मुझे मिस्टर शर्मा ने बताया है कि न ऐसी कोई मीटिंग हुई, न मिस्टर गौतम चंद्रा ने ऐसी कोई तजवीज पेश की। मुझे लगता है कि शायद मिस्टर गौतम चंद्रा के बीमार दिमाग ने कोई सपना देखा है। पागलपन इसी को कहते हैं जब इंसान सच को झूठ और झूठ को सच समझने लगता है।
मिस प्रेमचंद, आप बहुत बड़ा इल्जाम लगा रही है। आपके पास इसका कोई सबूत है कि ऐसी मीटिंग हुई थी और उसमें मिस्टर गौतम चंद्र ने ऐसी कोई तजवीज पेश की थी?
Your worship, सबूत पेश करने के लिए मुझे वक्त चाहिए।
मुकदमा कल तक के लिए मुलतवी किया जाता है।
मुकदमा मुलतवी नहीं हुआ आशा, हम मुकदमा हार गए।
यूं कहो इतनी जल्दी हिम्मत हार गए। अभी तो तुमने दुनिया से मुकाबला करना शुरू ही किया है।
मैं तो यहां इसीलिए आया था कि तुम इस मामले को कोर्ट में ले जा सकोगी।
तो हमने जो सोचा था वही हुआ। मुकदमा अदालत में आ गया। कितने ही लोगों ने तुम्हारे हक में गवाही दी, सोहन ने, भीखू ने, यहाँ तक कि माया ने।
मैं उन सब का आभारी हूं, मगर भरी अदालत में मेरी मां का कितना अपमान हुआ। उन्हें पागल कहकर वहां से निकाल दिया गया। आशा, तुमने पूरी कोशिश कर ली, अब मुझे मेरे हाल पर छोड़ दो। शायद मैं सचमुच ही दीवाना हूं। मुमकिन है ये बोर्ड मीटिंग भी सिर्फ मेरे पागल दिमाग में हुई हो।
नहीं गौतम, तुम पागल बिल्कुल नहीं हो। ये सब उन लोगों की साजिश है। उस मीटिंग का जरूर कोई रिकॉर्ड होगा।
मीटिंग हुई होगी तो रिकॉर्ड भी जरूर होगा। हर मीटिंग का पूरा हाल नीले रंग की मिनट्स बुक में लिखा होता है, मगर कंपनी के ऐसे सब जरूरी कागज मिस्टर शर्मा के कमरे में बंद रहते हैं।
ये बताओ, वो सोहन जो तुम्हारे साथ जेल में था, क्या जुर्म किया था उसने?
सोहन ने किसी बैंक के सेफ का ताला तोड़ा था।
वाह वाह, तू तो कमाल है यार।
उनका पुराना धंधा है भीखू। यार भीखू, अपन तो सेठ भाई से कसम खाया था कि ये काम कभी नहीं करेगा।
अरे ये काम भी तो हम सेठ भाई के लिए कर रहे हैं, तू खोल।
बोलता है कहो पार्टनर, कर दो पार।
नहीं नहीं नहीं, वो देख रहा है।
कौन?
भगवान।
तुम ठीक बोलता है, रख देता हूँ। ये देख इसमें कौन सा चौपड़ी है। ये मुझको दे, मुझको दे, दे।
अरे ये होगी नीली वाली, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स।
तो ये होगी।
ये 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 तू ले, मैं फूटा।
Your worship, ये है सबूत के मीटिंग हुई और उसमें गौतम चंद्र ने अपने शेयर के रुपए से अस्पताल के लिए ट्रस्ट बनाने की तजवीज पेश की। ये है उस साजिश की बुनियाद जो मिस्टर शर्मा, राधा बाई और डायरेक्टर ने गौतम चंद्र को पागल साबित करने के लिए तैयार की।
Your worship, मैं इससे भी ज्यादा खतरनाक साजिश का सबूत अदालत में पेश करना चाहता हूं।
आप क्या कहना चाहते हैं?
हमें मालूम हुआ है कि मिस आशा प्रेमचंद गौतम चंद्रा से प्रेम का नाटक खेल रही हैं। इस तरह वो एक भोले भाले और कमजोर दिमाग के नौजवान से शादी करके उसकी लाखों बल्कि करोड़ों की जायदाद की मालिक बनना चाहती हैं। मैं चाहता हूं मिस आशा प्रेमचंद को गवाहों के कटघरे में खड़ा किया जाए।
मिस प्रेमचंद, आप गवाही देने के लिए तैयार हैं?
Yes your worship.
Miss Premchand, आप ये कहती हैं कि आप मिस्टर गौतम चंद्रा से मोहब्बत करती हैं?
मैं ये कहती नहीं, मैं उनसे मोहब्बत करती हूँ।
आपको आजाद अखबार से तनख्वाह क्या मिलती थी?
पाँच सौ पच्चीस रुपए माहवार।
और जिस वक्त आपको इस मोहब्बत का बुखार चढ़ा उस वक्त मिस्टर गौतम चंद्रा की जायदाद की मालियत कितनी होगी?
मुझे कभी दिलचस्पी नहीं रही उनकी जायदाद में।
दिलचस्पी थी या नहीं इसका फैसला बाद में होगा। इस जायदाद की मालियत के बारे में कुछ अंदाजा तो होगा आपको?
कहा जाता है पचास साठ लाख से ज्यादा की जायदाद है।
Your worship, कुछ देर पहले मिस प्रेमचंद साजिश और कॉन्स्पिरेसी की बात कर रही थी। यह है वो असल साजिश। एक गरीब मगर चालाक लड़की अपनी मोहब्बत के जाल में फंसाकर एक कमजोर दिमाग के अमीर नौजवान की जायदाद की मालिक बनना चाहती।
ये झूठ है, ये झूठ है। आप मेरी इज्जत पर, मेरी मोहब्बत पर कीचड़ उछाल रहे हैं।
बस मुझे और कुछ नहीं पूछना।
मिस्टर गौतम चंद्र, आपको कुछ कहना है?
गौतम भैया, दीदी, ने मेरी टांगों का प्लास्टर उतार दिया है, देखो अब मैं चल सकता हूँ।
ऑर्डर ऑर्डर, ये कौन बच्चा है? इसको कोर्ट से बाहर ले जाओ।
जनाब आला, इस बच्चे को कुछ मत कहिए। इसी बेचारे की टांगें मेरी मोटर से कुचली गई थी। इसी की वजह से मेरी जिंदगी में परिवर्तन आया। और आज अगर मैं कुछ कहने की इजाजत चाहता हूं तो सिर्फ इसके कारण।
इजाजत।
जनाबे वाला, इन सब लोगों का कहना है कि मैं पागल हूं, इसलिए कि मैं ये पुराना बाजा बजाता हूं। मैं समझता था कोई भी बाजा बजाना ना पाप है, ना जुर्म है और ना ही कोई पागलपन की निशानी है। जब भी कोई आदमी बहुत खुश होता है या बहुत परेशान होता है या किसी बात पर बहुत सोच विचार करता है तो अपने दिमाग के सहारे के लिए कोई ना कोई बहाना ढूंढता है। कोई मूछें मरोड़ता है और कोई बाजा बजाता है, कोई गीत गुनगुनाता है और कोई पेंसिल चबाता है, जैसे कि बैरिस्टर साहब चबा रहे हैं, और कोई पेपर वेट को लट्टू की तरह घुमाता है, जैसे माफ कीजिएगा आप कर रहे हैं। मगर ये बाजा सिर्फ बाजा ही नहीं, ये मेरा बचपन है, ये मेरी मां की निशानी है। ये मेरी गरीब मां ने मुझे पांचवीं सालगिरह पर दिया था, जिसके दो दिन बाद ही मुझे उसकी गोद से छीनकर दौलत की गोद में डाल दिया गया। मेरे बाप तो पहले ही मेरे दादा के एक ट्रक के नीचे आकर जान दे चुके थे। मुझे कहा गया था मेरी मां ने पागलपन में अपने कपड़ों में आग लगा दी थी, मगर कल मुझे मालूम हुआ कि वो न मरी थी न पागल हुई थी, बल्कि उन्हें झूठ मूठ पागल बनाकर पागलखाने में बंद करा दिया गया था।
जनाबे वाला, मैं पहले भी हाथ छोड़कर मोटर चलाता था, पहले भी माउथ ऑर्गन बजाता था, पहले भी कट थ्रोट रेजर से शेव करता था। तब किसी को ख्याल नहीं आया कि मैं पागल हूं, इसलिए कि मेरी आमदनी का बड़ा हिस्सा उन लोगों की जेबों में जाता था। वो चाहते थे कि मेरी बिजनेस को अपने ढंग से और अपने काले धंधे के फायदे के लिए चलाएं, गवर्नमेंट को और शेयर होल्डर्स दोनों को धोखा दें। लेकिन जब मैंने उनके हथकंडे जान लिए और अपनी बिजनेस को उनके हाथों से लेकर उसका सारा मुनाफा और अपनी शेयर्स की सारी कीमत को एक बच्चों के अस्पताल को दान देने का इरादा किया, तब मैं उनको पागल नजर आने लगा। मुझे अफसोस है इन लोगों में मेरे पिताजी की छोटी बहन भी शामिल है, जिनको मैंने बचपन से आज तक अपनी मां की जगह समझा था। अफसोस तो यह है कि वो कैकेयी जैसी मां साबित हुई। फर्क सिर्फ इतना है कि कैकेयी ने राम को वनवास दिया और इन्होंने गौतम को पागल खाना। बैरिस्टर साहब को, उनके गवाहों को, और मुमकिन है कि आपको भी मैं पागल नजर आता हूं, मगर हुजूर मुझे तो ये दुनिया ही पागल नजर आती है, जहां एक आदमी इक्कीस कमरों में रहता है और इक्कीस आदमी एक कमरे में रहते हैं, जहां कुत्तों को संगमरमर के टब में नहलाया जाता है और लाखों आदमी दो बूंद पानी के लिए तरसते हैं। ये दुनिया जहां एक एटम बम बनाने पर इतने करोड़ रुपए खर्च किए जाते हैं जिनसे हजारों अस्पताल और स्कूल बनाए जा सकते थे, करोड़ों भूखे बच्चों को दूध पिलाया जा सकता था। ये दुनिया जहां इंसान ने करोड़ों अरबों रुपए खर्च कर कर जमीन से चांद तक की सड़क बना दी है, लेकिन ऐसी कोई सड़क आज तक नहीं बना सका जो एक इंसान के दिल से दूसरे इंसान के दिल तक जाती है। जमीन और आसमान का फासला कम हो गया है, लेकिन इंसान और इंसान में फासला कम नहीं हुआ। अब आप फैसला कर सकते हैं कि पागल कौन है, मैं या ये दुनिया। Thank you honour.
इस अदालत में जो गवाहियां हुई है और जो बयान दिए गए हैं, उन सब पर सोच विचार करने के बाद इस अदालत का फैसला है मिस्टर गौतम चंद्र पागल बिल्कुल नहीं है। ऑनर ऑनर, वो शायद इस पूरी अदालत में सबसे समझदार आदमी है। अगर कोई उनको पागल कहता है तो इस पागल दुनिया को कितने ही और ऐसे पागलों की जरूरत है। मिस्टर शर्मा, आप किधर जा रहे हैं? बैठ जाइए, अदालत अभी बर्खास्त नहीं हुई, फैसला अभी पूरा सुनाया नहीं गया। अदालत हुक्म देती है कि चंद्रा एंटरप्राइजेज के हिसाब किताब की पूरी पूरी जांच की जाए और मिस्टर शर्मा पर और राधाबाई पर झूठी गवाहियां पेश करने के लिए मुकदमा चलाया जाए।
अरे सुना तुमने, हमारा गौतम पागल समाज की कैद से हमेशा के लिए आजाद हो गया।